हेलो दोस्तों, मैं shubham jain आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं अपने और आपके youtube channel digiknowledgehub में। जैसा कि लास्ट वीडियो में हमने recording of transaction first means कौन कौन सी चीज़ें हमने पढ़ ली थी, जर्नल पढ़ ली थी, Ledger पढ़ लिया था, ठीक है, और थोड़ी बहुत transaction debit and credit rules, इन चीज़ों के बारे में पढ़ा था। अब हमें पढ़ना है कि ट्रांजैक्शन टू, ठीक है, ट्रांजैक्शन टू में हम क्या मान के चलते हैं, स्पेशल पर्पस बुक्स मीन्स जितनी भी बुक्स हैं वो आ जाती हैं, और एक जनरल प्रॉपर। ये जो पांच चीज छः चीज़ें हैं ये हमारी एक तरीके से अकाउंट्स की तरह बनती हैं, लेकिन लिखा क्या जाता है, बुक्स लिखा जाता है। मीन्स इसमें डेबिट क्रेडिट का अलग चीज़ होगा और इनके नाम के आगे अकाउंट नहीं होगा। लाइक हम कहते क्या है, कैश अकाउंट, तो यहाँ पे अब क्या लिखेंगे, Cash Book, ठीक है। और कुछ ही बुक्स हैं, कौन कौन सी हैं, cash book, purchase book, purchase return, sales book, sales return, journal proper, ठीक। इन सभी के बारे में धीरे धीरे जानते हैं। ये चैप्टर थोड़ा बड़ा होने वाला है, वीडियो भी बड़ी होने वाली है, लेकिन जो इसके नोट्स हैं वो थोड़े से ही हैं क्योंकि इनसफिशिएंट है। प्रैक्टिकल के लिए क्वेश्चंस आते हैं इसके, थ्योरी में थोड़े बहुत आएंगे, तो इतना मैंने इसके नोट्स नहीं बनाए, ठीक है। मैंने बोला क्या फ़ायदा इतने बड़े नोट्स दे दूँ आपको, फिर पढ़ो और मार्क्स में आए दो तीन मार्क्स का, तो फ़ायदा नहीं है। कोशिश करना इसके प्रैक्टिकल जब कराऊंगा मैं वीडियोस में तो उस पर ज़्यादा फोकस कर लीजिएगा, ईजी है, ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। तो देखिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम किससे, Cash Book से, या फिर थोड़ी थ्योरी समझते हैं क्या चीज़ है। देखिए हमारे पास जो बुक्स आती हैं या फिर हम रिकॉर्ड्स हैं वो किस तरीके से रिकॉर्ड कर, किस तरीके से प्रिपेयर करते हैं। हम करते हैं JournalLedger। सबसे पहला चीज़ क्या होता है हमारी, JournalEntry करना, ठीक है। इसके बाद जो JournalEntry होती है वो हमारी ट्रांसफ़र होती है किसमें, Ledger में। हम यही पढ़ते आ रहे हैं। तो Ledger क्या बनते हैं, Ledger के अंदर बनते हैं सारे कि क्या अकाउंट्स, अकाउंट्स प्रिपेयर किए जाते हैं। अब देखिए यहाँ पे दूसरी चीज़ भी मानी जाती है, ये तो होगी हमारी first primary books. Second book कौन सी होती है हमारी, जो हमारी ये पाँच छः हैं, छः हैं, ठीक। ये छः कौन कौन सी हैं, cash book, purchase book, purchase return, sales book, sales return और जर्नल प्रॉपर। सभी का अपना अपना पर्पस है, ठीक है, सभी का अपना अपना पर्पस है कि क्यों बनाई जाती है, ठीक। तो इनका एडवांटेज क्या है कि हम अलग-अलग ये छः बुक्स क्यों बनाते हैं, पहले वो समझते हैं कि इनका एडवांटेज क्या है। मैं लिख देता हूँ एडवांटेजेस।
तो सबसे पहला एडवांटेज हमारा क्या आता है, division of work. Division of work. एक चीज़ बताइए, एक ही बंदे को अगर मैं सात काम को दे दूं, ठीक है, और सात पर्सन को मैं एक एक काम दे दूं, मीन्स सभी को एक एक वर्क, तो कौन सा बेस्ट रहेगा, किस पे कम बर्डन रहेगा या फिर किस पे अच्छा रहेगा? हम कहेंगे भैया सात जनों को अगर आप एक एक काम दे दोगे तो बहुत फ़ायदा होगा, बंदों के पास बर्डन भी कम होगा, एफिशिएंसी भी होगी, मीन्स अच्छी तरह से काम करेंगे और वो एक्सपीरियंस हो जाएंगे उस काम को करने में। हमारे पास उसके टाइम की भी होगी, टाइम भी सेव होगा। क्यों? एक बंदा अगर सात काम को एक साथ करेगा तो हो सकता है एक पूरा दिन लग जाए, और सात जने सात काम को एक एक करके करेंगे तो हो सकता है आधा दिन लगे, या फिर हो सकता है एक दो घंटे में काम ख़त्म भी हो जाए, ठीक है। तीसरी चीज़, अब हमें अगर किसी भी काम में कोई प्रॉब्लम निकलती है तो हम क्या कर सकते हैं, उसको ये पता कर सकते हैं कि किस काम में कमी है, और किस काम में कमी है के बाद हम ये भी पता कर सकते हैं किस पर्सन को हमने वो काम दिया था। तो हम क्या कर सकते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी पता कर सकते हैं कि कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है। तो अब सबसे पहले तो हो गया डिवीज़न ऑफ वर्क। हम क्या करते हैं, सभी के काम को बांट देते हैं। बांटना कैसे, एक बंदा बनाएगा CASH BOOK, एक बंदा बनाएगा परचेज बुक, एक बंदा बनाएगा परचेज रिटर्न बुक, एक सेल्स बुक, एक सेल्स रिटर्न बुक और एक जर्नल प्रॉपर, ठीक है। इस तरीके से हम काम को बांट देते हैं। सेकंड, एफिशिएंसी आ जाती है, स्पेशलाइजेशन एंड एफिशिएंसी। जैसा कि मैंने कहा था कि अगर एक बंदा एक ही काम को रेगुलर करता रहेगा तो वो क्या है, उसको एक्सपीरियंस हो जाएगा उस काम को करने का और वो अच्छे से कर पाएगा। तो हम सेकंड एडवांटेज क्या कहेंगे, एफिशिएंसी, ठीक। थर्ड एडवांटेज क्या होता है, सेविंग ऑफ टाइम। जैसा कि मैंने बताया था, अगर एक बंदा सात काम को करेगा तो हो सकता है एक पूरा दिन लगा दे, और अगर सात जने उसी उन्हीं काम को करेंगे तो हो सकता है दो तीन घंटे में काम हो जाए। तो हम क्या लिखेंगे, saving of time, time save हो जाता है हमारा। फोर्थ, हमारे पास इंफॉर्मेशन होती है किस चीज़ की, जितनी भी हमने ट्रांजैक्शन की है, और वो भी किस जगह होती हैं, सेपरेट होती हैं, ठीक। मीन्स कैश की सारी चीज़ें कैश वाले बंदे के पास होंगी, परचेज वाली सारी चीज़ें किसके पास होगी, परचेज के पास। तो हम क्या लिख सकते हैं इधर, अवेलेबिलिटी ऑफ इंफॉर्मेशन, हमारे पास इंफॉर्मेशन की जानकारी पूरी होती है, इंफॉर्मेशन।
ठीक, पांचवे पे आ जाते हैं फैसिलिटी ऑफ चेकिंग। अगर हमें किसी चीज़ के अंदर पर्टिकुलर चेक करना है, अब देखिए अगर हम एक बंदे के पास ही सारा काम दे दें, अब उससे बोलें भाई परचेज़ की सारी एंट्री हमें चाहिए या परचेज़ की देखना राम से हमने कितना परचेज़ किया, तो वो बंदा पहले क्या करेगा, सारी बुक्स खोलेगा, CASH BOOK खोल के देख हट देखेगा, परचेज बुक खोल के देखेगा, सारी बुक पहले तो ढूंढेगा, ढूंढने के बाद उसमें देखेगा परचेज वाली बुक कहाँ है, फिर परचेज वाली बुक में राम को देखेगा। ठीक है, दूसरी जगह अगर हम सात जनों में दे दिए दे दिया जाए ये काम, तो हम क्या कहेंगे, सीधा जाएंगे परचेज वाले पे और बोलेंगे भाई राम का एक बार डाटा देखना कि राम से हमने कितनी चीज़ें परचेज की हैं। तो हमारे पास क्या होती है, facility of checking, facility in checking. छठे क्या आ जाता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी, रिस्पॉन्सिबिलिटी। ठीक है, हमारे पास रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है उन सात बंदों पे कि अगर जिसने भी गलती की तो वो पकड़ा जाएगा, जिस अकाउंट में या जिस बुक में गलती मिलेगी तो हम उस बंदे को रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब उसको उसकी गलती को देख सकते हैं, मीन्स गलती समझ सकते हैं कि इस बंदे की गलती थी। लाइक मैं मान के चलो राम को मैंने कैश का पूरा डाटा बोल रखा है कि संभाल के रखना है और कैश में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ जाती है, तो हम क्या कहेंगे, भैया राम आपकी गलती है कि आपने कहीं ना कहीं गड़बड़ की है, तो हम आपको जिम्मेदार इस चीज़ का मानते हैं। ठीक, आगे बढ़े। सबसे पहले हमारा कौन सा आता है, CASH BOOK. अब देखो CASH BOOK का क्या सीन है, CASH BOOK जो बनते हैं ना हमारा, वो same to same same to same cash account की तरह बनता है, कैश अकाउंट की तरह बनता है। ठीक, तो इसलिए हम इसको क्या कह सकते हैं, प्रिंसिपल बुक भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, प्रिंसिपल बुक। क्यों? क्योंकि लेज़र जो होते हैं हमारे वो प्रिंसिपल अकाउंट्स होते हैं, मीन्स सबसे नंबर वन पे माना जाता है कि अगर हमारा कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले हम जर्नल पे बिलीव करते हैं कि हाँ जर्नल जो एंट्री हमने की होगी वो किसी ना किसी एविडेंस के थ्रू ही की पास की होगी। और जर्नल के बाद आपको पता है कहाँ जाते हैं, लेज़र में, और लेज़र क्या बनते हैं, अकाउंट्स। इसका मतलब जितने भी अकाउंट्स हैं हमारे किसी ना किसी सोर्स डॉक्यूमेंट मीन्स एविडेंस के थ्रू ही प्रिपेयर किए जाए किए जाते हैं। तो हम उसको क्या कह सकते हैं, प्रिंसिपल बुक, मतलब सबसे मेन बुक हम कह सकते हैं। तो हमारी CASH BOOK किस किसकी तरह बनती है, same to same cash account की तरह, तो हम उसको क्या कह सकते हैं, प्रिंसिपल बुक कह सकते हैं। इसका मतलब हम क्या कहेंगे, CASH BOOK और कैश अकाउंट में ज़्यादा डिफरेंस है? जी नहीं, थोड़ा बहुत स्लाइटली सा डिफरेंस है बनाने में, बाकी सेम है।
ठीक, आगे बढ़ते हैं। अब देखो CASH BOOK बनती कितनी तरीके से है। CASH BOOK का चैप्टर अलग है क्योंकि CASH BOOK के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं समझने के लिए। तो पहले देखिए CASH BOOK कितनी तरीके की है। Single column, double column, petty cash book, ये तीन तरीके की हमारी CASH BOOK होती है। अब सिंगल कॉलम, डबल कॉलम और PETTY CASH BOOK में फ़र्क क्या है, मैं इधर लिखता हूँ सिंगल कॉलम, डबल कॉलम और PETTY CASH, PETTY CASH BOOK. अब देखना इन दोनों में तो नाम से समझ में आ रहा है कि सिंगल कॉलम और डबल कॉलम मीन्स इसमें क्या बनेगा, केवल एक कॉलम बनेगा, ठीक, और डबल कॉलम बुक में दो कॉलम बनेंगे। अब दो किस चीज़ के बनेंगे, इसमें एक किस चीज़ का बनेगा, इसमें बनेगा केवल कैश अकाउंट का, मीन्स कैश से रिगार्डिंग कैश का कॉलम बनेगा, और इसमें किसका बनेगा, कैश का साथ के साथ बैंक का, मीन्स दो कॉलम बनेंगे, कौन से, कैश और बैंक। नाम से समझ में आया, सिंगल कॉलम और डबल कॉलम, ठीक। इधर PETTY CASH BOOK क्या कहता है, पिटी का मतलब होता है छोटे मोटे, मतलब स्मॉल थिंग्स कह सकते हो आप एक तरीके से। तो छोटे मोटे जो चुटमुट खर्चे होते हैं, चुटमुट खर्चे मतलब दस रुपये के या बीस रुपये के पेन वैन खरीदना या स्टेशनरी खरीदना। जैसे आपको बोला जाए कि आप कोई बिजनेस करते हो उसमें छोटे मोटे खर्चे होते हैं, कौन कौन से भैया, जो डेली खर्चे होते हैं छोटे मोटे, लाइक स्टेशनरी का सामान हो गया, या फिर आप इस मान के चलो स्कूल चलाते हो, ठीक है, तो स्कूल में आपको सबसे ज़्यादा किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती होगी, चौक की, मार्कर की, डस्टर की, ठीक। तो इन चीज़ों पे खर्चा करना जो रेगुलर खर्चे होते हैं लेकिन कितने कम अमाउंट के होते हैं, तो हम उसे क्या कहते हैं, PETTY CASH BOOK. अब इसमें होता क्या है, पहले PETTY CASH BOOK समझ लेते हैं, सबसे सिंपल है, देन उसके बाद सिंगल कॉलम और डबल कॉलम समझेंगे। तो PETTY CASH BOOK में क्या होता है, आपके स्मॉल अमाउंट के खर्चे जितने भी होते हैं वो माने जाते हैं। और कौन कौन से हो सकते हैं, लाइक ट्रैवलिंग के मान लो, भैया डेली कोई ना कोई आता जाता करता है हमारे गेस्ट में, तो हम उसके आने जाने का खर्चा हम बियर करते हैं, ठीक। एंटरटेनमेंट का समझ लो भैया, कभी कभार हमारे क्या होते हैं, जितने भी वर्कर्स हैं हम उनके लिए एंटरटेनमेंट के लिए किसी ना किसी शोरूम में भेज देते हैं, शोरूम कह रहा हूँ सॉरी, थिएटर में भेज देते हैं, कोई मूवी लगा लगी होती है तो उसको दिखाने भेज देते हैं, जिससे उनका माइंड क्या हो जाए, फ्रेश हो जाए थोड़ा बहुत। स्टेशनरी हो गए, पोस्टेज हो गए। पोस्टेज क्या होता है, हम अगर कोई भी पोस्ट करते हैं तो हमें पता होता है कि उसमें क्या जाता है, एक एक चित्र से लगती है जिसपे महात्मा गांधी या पता नहीं कोई छपे होते हैं, और वो कितने की आती है, पॉइंट फिफ्टी रुपीज़ की, पॉइंट फिफ्टी रुपीज़, हाँ फिफ्टी रुपीज़ की भी आती है, एक रुपये की भी आती है, दो रुपये की भी आती है, पाँच रुपये की भी आती है, वो प्राइस पे डिपेंड होता है। ठीक, तो इस तरीके से छोटे मोटे खर्चे होते हैं, वो हम कहाँ रिकॉर्ड करते हैं, PETTY CASH BOOK में। अब PETTY CASH BOOK बनती कैसे है वो आपको कहाँ मिलेगी, जब मैं प्रैक्टिकल क्वेश्चंस कराऊंगा वहाँ मिलेगी। लेकिन PETTY CASH BOOK होती कितनी तरह की है, दो तरीके की। पहली होती है सिंपल और दूसरी होती है एनालिटिकल। ठीक, सिंपल और एनालिटिकल में फ़र्क क्या है? सिंपल CASH BOOK हमारी बनती है कैसे भैया, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होती। सिंपल CASH BOOK कैसे बनेगी हमारी, टी शेप में, ठीक, जिसमें क्या होगा, जितनी भी ट्रांजैक्शन है हम एक एक करके रिकॉर्ड करते जाते हैं, जिस जिस तरीके से जिस जिस डेट पे खर्चे होते रहेंगे। लाइक मान के चलो पहले मैंने ट्रैवलिंग पे खर्चा किया तो हम लिखेंगे ट्रैवलिंग, फिर लिखेंगे एंटरटेनमेंट। दूसरा अगर पहला खर्चा हमारा क्या है ट्रैवलिंग का, दूसरा खर्चा है एंटरटेनमेंट का, तीसरा खर्चा है हमारा पोस्टेज का, चौथा खर्चा है हमारा कैरियर कैरेज का, मीन्स सामान इधर उधर भेजने करने का। तो लाइन से लिखेंगे और अमाउंट लिख देंगे, जो भी अमाउंट होगा। ये कौन सा हुआ हमारा सिंपल मेथड। इसमें क्या होता है, हम जज नहीं कर पाते कि कौन सा कहाँ पे किसके अंडर काम हो रहा है। ठीक, मीन्स ट्रैवलिंग पे खर्चा जितना भी होगा वो हम रिकॉर्ड नहीं कर पाएंगे, हमें सारी ट्रैवलिंग की जोड़ ऐड करना पड़ेगा, तब हमें पता चलेगा टोटल ट्रैवलिंग पे कितना खर्चा हुआ। ठीक, क्यों? क्योंकि हम क्या करते हैं, सारी ट्रांजेक्शन लाइन से लिखते जाते हैं। अब आ जाते हैं एनालिटिकल। एनालिटिकल में क्या होता है, आप क्या करते हो, डिवाइड कर देते हो कामों को, खर्चों को। कैसे? ट्रैवलिंग के एक जगह, एंटरटेनमेंट के एक जगह, पोस्टेज के और स्टेशनरी के एक जगह, कैरेज के एक जगह, और मिसलिनियस एक्सपेंस अलग, छोटे मोटे अलग नाम के मान के चलो कि जो अलग ही चीज़ें होती हैं, ठीक है, वो एक्सपेंस अलग। तो अगर आपसे पूछा जाए, कंपनी से पूछा जाए कि आपने ट्रैवलिंग पे कितना खर्चा किया, भैया हम क्या करेंगे, CASH BOOK खोली, एनालिटिकल PETTY CASH BOOK खोली, उसमें देख लिया ट्रैवलिंग के नीचे कितना अमाउंट है, मान के चलो सौ रुपये, तो हम बता देंगे ट्रैवलिंग पे सौ रुपये खर्चा हमने किया है। क्या ये चीज़ सिंपल में कर पाओगे? जी नहीं। सिंपल में आपको क्या करना पड़ेगा, सारे ट्रैवलिंग के खर्चे देखने पड़ेंगे, ढूंढने पड़ेंगे, फिर उनको ऐड करना पड़ेगा, देन आपके पास वो अमाउंट आएगा। ठीक, समझ में आता है? थोड़ी बहुत थ्योरी पढ़ लें। अब थ्योरी में क्या है, थ्योरी में एक चीज़ बताते हैं, चलते हैं। अब देखो मैंने क्या बताया, सिंगल कॉलम में केवल किसकी रिगार्डिंग होती है, कैश की रिगार्डिंग, ठीक। और डबल कॉलम में क्या होती है, कैश और बैंक के रिगार्डिंग। अब देखो जब हम कैश की एंट्री करेंगे, जितनी भी कैश से रिलेटेड एंट्री होगी वही हमारी किसमें रिकॉर्ड होगी, सिंगल कॉलम में। लेकिन डबल कॉलम में किसके रिगार्डिंग होगी, कैश प्लस बैंक, दोनों की एंट्री यहाँ पे होगी, ठीक। अब एक चीज़ बताइए मेरे को, अगर हमारे पास चेक आता है, ठीक, लाइन टू लाइन में मतलब कुछ ना कुछ टॉपिक छेड़ते रहेंगे और धीरे धीरे आगे आगे पढ़ते रहेंगे, एक एक टॉपिक कंप्लीट करते रहेंगे। चेक आता है और आपके पास आज आपने क्या करा, आपके पास चार बजे के बाद आया, अब आप बैंक में जमा ही नहीं कर पाए, बैंक में जमा नहीं कर पाए, डिपॉजिट नहीं कर पाए, तो आपके पास क्या रहा, वो चेक इन हैंड रहा, ठीक, मीन्स आपके पास वो हाथ में चेक है, बैंक में जमा नहीं किया। अब नेक्स्ट डे मान के चलो ये एक जनवरी को हुआ और दो जनवरी को आप क्या करते हो, बैंक में चेक डिपॉजिट कर देते हो। अब एक चीज़ बताओ, जिस दिन चेक रिसीव्ड हुआ उस दिन क्या एंट्री होगी? हमें पता है जिस दिन चेक हमें रिसीव्ड होता है हम एंट्री क्या करते हैं, जिससे हमें रिसीव होता है उसको हम क्या करते हैं, क्रेडिट, क्योंकि वो अगर डेटर था तो उसने अपनी लाइबिलिटी कम कर ली, हमारे असेट्स कम हो जाएंगे, और असेट्स कम होते हैं तो क्या करते हैं, क्रेडिट। तो हम यहाँ मान के चलते हैं गोलू था, गोलू ने हमें चेक दिया तो गोलू अकाउंट क्या हो गया, क्रेडिट। अब चेक इन हैंड को क्या करेंगे, डेबिट, चेक इन हैंड को डेबिट कर देते हैं, ठीक। क्या इसमें चेक इन हैंड और टू गोलू में कैश और बैंक की कोई बात आई? जी नहीं, कोई बात नहीं आई। इसका मतलब एक जनवरी को, किस तारीख को, एक जनवरी को हमारी ना डबल कॉलम में कोई एंट्री होगी ना ही सिंगल कॉलम में, क्योंकि सिंगल कॉलम में तो बैंक से रिलेटेड ट्रांजैक्शन होती नहीं, तो सिंगल कॉलम में तो होगी ही नहीं, डबल कॉलम में भी नहीं होगी। क्यों? क्योंकि जब हमारी ये एंट्री हुई एक जनवरी को, तो एंट्री क्या हुई थी, cheque in hand to Golu, और इसमें कैश और बैंक से रिलेटेड कोई ट्रांजैक्शन शो नहीं हो रही है, ठीक। जिस दिन आपने डिपॉजिट किया चेक को उस दिन क्या एंट्री होगी, उस दिन एंट्री होगी, आप क्या करोगे, बैंक बढ़ जाएगा, क्योंकि बैंक में आप क्या मान के चलोगे, रुपए डिपॉजिट कर दिया आपने, और चेक इन हैंड आपके पास से चला जाएगा। क्यों? असेट्स थी एक तरीके से और वो कम हो गई तो डेबिट ओ क्रेडिट कर दी, तो हमारी एंट्री क्या होगी, bank account debit to cheque in hand. इसका मतलब जब आप एंट्री करोगे, कब एंट्री होगी, जब आप चेक डिपॉजिट करोगे। कहाँ होगी, बैंक अकाउंट में, ठीक। किस तारीख को होगी, जिस दिन आपने चेक डिपॉजिट किया होगा, और किस अमाउंट से होगी, जितने का चेक अमाउंट होगा।
समझ में आया कि जब चेक इन हैंड आता है तब हमारी एंट्री कहीं नहीं होती, लेकिन जब हम डिपॉजिट कर देते हैं तब हम उसकी एंट्री कर देते हैं। अब देखो होता क्या है, ये तो मैंने बता दिया जब चेक इन हैंड हो। कुछ ट्रांजैक्शंस में मान के चलते हैं cheque received rupees hundred from Golu, ठीक, बस इतना ही ट्रांजैक्शन हमें गिवन है। अब सोचने वाली बात है, चेक रिसीव्ड हुआ है, अब वो हमने अपने पास रखा या बैंक में जमा कर दिया या किसी को दे दिया, हमें कुछ नहीं पता, ना ही इंफॉर्मेशन हमें गिवन, तो हम क्या मान के चलेंगे, ये सेम डे ही, सेम डे ही डिपॉजिट कर दिया है। ये क्या है, हमारी अजम्पशंस है। ये हम क्या करते हैं, जब कुछ चीज़ गिवन नहीं होती तो हम क्या मान के चलते हैं, इसमें सेम डे ही उसने डिपॉजिट कर दिया। मीन्स जिस दिन आपके पास चेक रिसीव्ड हुआ उसी दिन आपने डिपॉजिट कर दिया, और डिपॉजिट वाले दिन ही हम क्या करते हैं, एंट्री करते हैं, और डिपॉजिट वाले दिन मतलब सेम डे ही हम क्या बैंक अकाउंट को डेबिट कर देंगे। समझ में आया? आगे बढ़े। अब देखो सिंगल कॉलम। अब एक चीज़ मैंने बताई थी, जो CASH BOOK होती है वो किसकी तरह बनती है, same to same cash account की तरह। मीन्स इसमें भी डेबिट क्रेडिट होंगे। तो फॉर्मेट कैसा बनेगा हमारा CASH BOOK का? CASH BOOK का हमारा फॉर्मेट बनेगा डेबिट क्रेडिट, यहाँ लिखेंगे हम CASH BOOK, यहाँ आएगी डेट दोनों तरफ, पर्टिकुलर्स, अमाउंट, पर्टिकुलर्स, अमाउंट, ठीक। यहाँ पे क्या आता है, हमको याद होगा जब आप कैश अकाउंट बनाते हो या किसी भी Ledger बनाते हो, वहाँ क्या आता है, Ledger फोलियो का एक कॉलम और बनता है, ठीक। जब JournalEntry करते हो तब भी तो बनता है Ledger फोलियो का, ठीक। तो उसी तरीके से हमारा ये क्या बनेगा, CASH BOOK. और हमें पता है डेबिट कब होता है cash book, means cash account हमारा डेबिट कब होगा, मीन्स कैश अकाउंट हमारा बढ़ेगा कब, तभी तो हमारा डेबिट होगा। मीन्स कैश जब हमें रिसीव्ड होगा, इसका मतलब डेबिट साइड कौन सी एंट्री आएंगी सारी, रिसिप्ट वाली आएंगी, और क्रेडिट साइड कौन सी एंट्री आएगी, पेमेंट वाली। ठीक, याद रखिएगा जितनी भी रिसीव्ड वाली एंट्री होंगी, कैश रिसीव्ड वाली, वो सारी कितनी किस साइड आएंगी, डेबिट साइड, और पेमेंट वाली क्रेडिट साइड। समझ में आया CASH BOOK में। और साथ के साथ ये तो हो गई सिंगल कॉलम, डबल कॉलम पे आ जाओ। डबल कॉलम में क्या बन जाएगा, CASH BOOK नाम रहेगा लेकिन कॉलम कितने हो जाएंगे, एक एक और जुड़ जाएगा। कौन कौन सा, इधर लिखेंगे CASH BOOK और सॉरी कैश, और दूसरे में बैंक, यहाँ लिखेंगे कैश और यहाँ पे बैंक, मीन्स एक एक कॉलम और जुड़ जाएगा, किस नाम से, बैंक के नाम से। और सेम ट्रीटमेंट क्या होगा, जब रिसीव्ड होगा तो बैंक डेबिट होगा और जब पेमेंट होगी बैंक से तो क्रेडिट होगी। इसमें अब एक चीज़ और आती है, क्या, पेमेंट और रिसीव्ड वाली चीज़ समझ ही गए होंगे आप। जब भी रुपए रिसीव्ड होंगे तो कैश में आ रहे होंगे तो कैश में डेबिट कर देंगे, बैंक में आ रहे होंगे तो बैंक में डेबिट कर देंगे। अगर हम पेमेंट बैंक से कर रहे होंगे तो बैंक क्रेडिट कर देंगे, अदरवाइज कैश क्रेडिट कर देंगे। आगे बढ़े, आगे क्या है, एक ट्रांजैक्शन मान के चलो क्या होती है, cash deposit in bank rupees five hundred, पाँच सौ रुपये आपने क्या करा, बैंक में जमा कर दिए। अब देखना इसकी अल्टरनेटिव क्या होगी, मीन्स JournalEntry क्या होगी, बैंक में जमा किए तो हमारा बैंक क्या बढ़ जाएगा और असेट्स बढ़ता है तो डेबिट, तो बैंक अकाउंट डेबिट कर देंगे। हमारे पास से कैश चला जाएगा और कैश क्या होता है, असेट्स, असेट्स कम हो जाएगा तो क्रेडिट। ठीक, कितने से, पाँच सौ रुपये से। इस एंट्री को, इस एंट्री को किस तरीके से आप रिकॉर्ड करोगे जब आप जर्नल ये बनाओगे, क्या CASH BOOK या कैश अकाउंट, दोनों में ही सेम अकाउंट वो होगा ट्रीटमेंट, डेबिट क्रेडिट, डेट और Ledger फोलियो वाला मैं वो बनाने वाला नहीं हूँ। यहाँ लिखेंगे कैश बैंक, कैश बैंक और यहाँ पे पर्टिकुलर्स, पर्टिकुलर्स। ठीक है, ये बन गया हमारा फॉर्मेट। अब इसको एंट्री कैसे करनी है, याद रखना कैश हमारा क्या है, ओ सॉरी बैंक हमारा क्या है, बढ़ रहा है, और बढ़ता है तो किस साइड लिखते हैं, डेबिट साइड। ठीक, डेबिट साइड प्लस होगा और क्रेडिट साइड माइनस, दोनों चीज़ें। पाँच सौ रुपये से बढ़ रहा है, किसकी वजह से बढ़ रहा है, कैश की वजह से, तो हमें पता है इधर लिखेंगे कैश अकाउंट, कितने रुपए, पाँच सौ रुपये। अब देखो कैश अकाउंट क्या है, कम हो रहा है, कैश अकाउंट कम हो रहा है, मीन्स यहाँ पे एंट्री होगी क्रेडिट साइड में, और किसकी वजह से घट रहा है, क्योंकि बैंक अकाउंट में हमने जमा कर दिया, तो यहाँ पे क्या आएगा, बैंक अकाउंट पाँच सौ रुपये। अब देखो एंट्री क्या हुई, क्रेडिट साइड भी हुई और डेबिट साइड भी हुई। तो इस एंट्री को, केवल केवल इस एंट्री को जहाँ पे कैश और बैंक दोनों इफेक्ट करेंगे वहाँ पे एक और कॉलम बन जाएगा और नाम बीच में इस कॉलम के सामने लिख देंगे सी। अब इस सी का मतलब क्या होता है, कॉन्ट्रा। क्या मतलब होता है, कॉन्ट्रा। कॉन्ट्रा गेम नहीं, कॉन्ट्रा एंट्री कहते हैं इसे, ठीक है। इस कॉन्ट्रा एंट्री में क्या चीज़ होता है, आप या तो कैश डिपॉजिट कर रहे होते हो बैंक में या फिर कैश विड्रॉल कर रहे हो रहे करते हो, ठीक। कैश विड्रॉ करोगे तो क्या होगा, आपके पास कैश आ जाएगा, मीन्स बिजनेस के पास कैश आ जाएगा और बैंक क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तब भी तो दोनों तरफ एंट्री होगी, कैश अकाउंट और बैंक अकाउंट। तो हम क्या इसको डिनोट करते हैं, काउंटर एंट्री से डिनोट कर देते हैं। एक कॉलम और छोटा सा बना देना और दोनों साइड सी लिख देना। सी का मतलब क्या होता है हमारा, कॉन्ट्रा एंट्री, ठीक। कुछ स्पेशल एंट्री है जो मैं अब करा रहा हूँ आपको, तो ये कौन सी होगी, पहली तो ये होगी जहाँ पे हमारी कॉन्ट्रा एंट्री होती है। दूसरी आ जाओ, दूसरी है हमारे पास चेक आया, चेक इन हैंड वाली भी मैं करा चुका एंट्री आपको, आ गई ये चेक इन हैंड वाली, ठीक है। एक ये एंट्री है स्पेशल में, तीसरी एंट्री होगी, मतलब ये चेक आया इन हैंड, आपने डिपॉजिट करा, डिपॉजिट करने के बाद आपको पता चला वो क्या हो गया, डिसऑनर हो गया। डिसऑनर का मतलब है बाउंस हो गया। आपने नाम सुना होगा, चेक बाउंस हो गया। बाउंस का मतलब होता है या तो उस पर साइन नकली थे या फिर गलत थे, या फिर उसके बैंक में उतना अमाउंट ही नहीं था जितने का वो चेक था। लाइक मैंने दस हज़ार रुपये का चेक बनाया, लेकिन मेरे अकाउंट में कितने हैं, पाँच हज़ार रुपये ही हैं, तो क्या बैंक उसे दस हज़ार दे देगी? अगर मेरा करंट अकाउंट है तो हो सकता है दे दे, लेकिन सेविंग अकाउंट होगा तो बैंक क्या करेगी, बाउंस कर देगी, बोलेगी भैया हमारे पास इतने रुपए हैं ही नहीं उसके, तो हम क्यों पे करें, ठीक। तो इस टाइम पे एंट्री हमारी क्या होंगी और कहाँ पे किस तरीके से इफेक्ट पड़ेगा वो देखते हैं। तो देखिए सबसे पहले चेक हमारे पास आया और हमने डिपॉजिट कर दिया, ये दोनों मान के चलते सेम डे हुआ, ठीक। तो हमारी एक एंट्री कम हो जाएगी, कौन सी, हम लिखेंगे बैंक अकाउंट डेबिट, क्योंकि बैंक हमारा बढ़ जाएगा हमने जब डिपॉजिट कर दिया तो। टू गोलू मान के चलते गोलू से हमें रिसीव्ड हुआ, ठीक, मान के चलते सौ रुपये का। ये हो गई हमारी कौन सी पहली एंट्री। तो जब आप ये अकाउंट बनाओगे, इधर बस अब मैं बैंक का कॉलम ले रहा हूँ, ठीक है, CASH BOOK में बैंक का कॉलम है।
तो एंट्री क्या होगी आपकी और किस साइड होगी? हमें पता है इस वाली एंट्री में बैंक बढ़ रहा है किसकी वजह से, गोलू की वजह से, कितने रुपए से, सौ रुपये से। तो हमारे एंट्री इस तरीके से होगी, ठीक। फिर क्या हुआ, डिशऑनर हो गया। डिशऑनर होने का मतलब क्या है, चेक आपके डिपॉजिट हुआ ही नहीं, मीन्स जो सौ रुपये आपने बढ़ाए थे वो बढ़े ही नहीं, और साथ में एक चीज़ और दे दी क्या, प्लस दस रुपये और काट लिए बैंक ने, बोला फालतू की काम करवाते रहते हो हमसे, अब भैया तुम्हारा बैंक, हम तुम्हारे लिए थोड़ी ना बैठे हैं कि तुम गलत गलत चेक देखते रहोगे और हम भैया एक्सेप्ट नहीं करके भैया तुम्हारे बस उतने रुपये माइनस करेंगे। अब की बार आपका चार्ज लग गया दस रुपये, किस वजह से, क्योंकि जो चेक आपने डिपॉजिट किया था वो आपका बैंक में पास नहीं हुआ, क्या हो गया, बाउंस हो गया। इसका मतलब गोलू को आप वापस से क्या बनाओगे, डेटर, क्योंकि उससे दोबारा आपको रुपए लेने हैं, ठीक। टू बैंक अकाउंट को कम कर दोगे, क्यों, क्योंकि आपका बैंक अकाउंट तो उतना बढ़ा ही नहीं, कितने से, सौ रुपये से। उल्टा बैंक अकाउंट क्या हो गया, कम और हो गया, बैंक अकाउंट कम और हो गया। अब बैंक अकाउंट कम होगा तो एंट्री कौन सी होती है, bank charges account debit to bank account, क्यों, खर्चा होता है और खर्चा बढ़ता है तो डेबिट, और बैंक हमारा क्या है, असेट्स, असेट्स कम होगा तो क्रेडिट। अगर देखा जाए तो ये एंट्री होनी चाहिए, होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, लेकिन इस काम में इस टाइम पे क्या ये जो बैंक चार्जेस दस रुपये काटे हैं वो हम पे करना चाहेंगे? यार एक चीज़ बताओ, गलती इसमें किसकी थी? गलती बिजनेस की थोड़ी ना थी, गलती बिजनेस की नहीं थी, गलती किसकी थी, गोलू की थी, जिसने चेक बनाया, जिसने चेक दिया, ठीक। अब जब चेक इसने दिया और गलती किसकी, गोलू की, तो पे कौन करना चाहेगा, गोलू से हम वसूलेंगे। तो हमारी यहाँ एंट्री होगी एक सौ दस रुपये से, कितने से, एक सौ दस रुपये से। और गोलू को कितने से डेबिट करेंगे, एक सौ दस से। एक सौ दस क्यों, सौ रुपये तो वो जो इसने दिए नहीं, प्लस दस रुपये उल्टा हमारे बैंक से और कट गए, किसकी वजह से, गोलू की वजह से। समझ में आया? तो यहाँ पे जब आप एंट्री करोगे तो यहाँ पे एंट्री कैसे होगी, टू बैंक अकाउंट है, ठीक, बैंक क्या हो रहा है, कम हो रहा है, कितने अमाउंट से, एक सौ दस से, किसकी वजह से हो रहा है, गोलू की वजह से। तो यहाँ लिखोगे गोलू, क्योंकि हमें पता है क्रेडिट साइड जब माइनस होता है, बैंक कम होता है, तो हम क्या करते हैं, क्रेडिट, और क्रेडिट किसकी वजह से हो रहा है, गोलू की वजह से, कितने रुपए से, एक सौ दस रुपये से। एंट्री समझ में आई? जब हम क्या करते हैं, बैंक चेक डिसऑनर हो जाता है, ठीक। आगे बढ़े, चौथी चीज़ देख लेते हैं इसी में। हुआ क्या, गोलू से चेक रिसीव्ड हुआ, और आपने ये चेक किसको दे दिया, तो निकिता को। ठीक, क्या कर दिया, चेक इसको ट्रांसफ़र कर दिया। ठीक है, अब एक चीज़ बताइए, जब आपके पास चेक आया होगा किससे, गोलू से, तो आपने एंट्री क्या की होगी, cheque in hand account debit to Golu account. ठीक है, ये कौन सी होगी, पहली एंट्री जिस दिन चेक हमारे पास रिसीव्ड हुआ। दूसरी एंट्री जब आपने वो चेक किसको दे दिया, निकिता को। ठीक, और निकिता को क्यों दिया होगा, क्योंकि आपको इसको कुछ ना कुछ अमाउंट पे करना होगा, तभी आप निकिता को दोगे। ऐसे थोड़ी ना कि भैया लो गिफ्ट रख लो, जी नहीं, बिजनेस इतनी जल्दी गिफ्ट नहीं देता किसी को। ठीक, निकिता को पेमेंट करनी होगी, इसलिए उसने क्या कहा, भैया एक काम करो आप ये चेक ले लो और पेमेंट ले लो। तो इसका मतलब निकिता क्या हो जाएगा, हमारी लाइबिलिटी कम हो जाएगी। लाइबिलिटी कम होती है तो हम क्या करते हैं, डेबिट, तो निकिता अकाउंट डेबिट टू, किसकी वजह से, चेक जो हमारे पास था वो हमने क्या कर दिया, ट्रांसफ़र कर दिया, तो to cheque in hand account. ठीक, अब एक चीज़ बताइए, क्या इन दोनों एंट्रियों में से किसी में भी कैश या बैंक से रिलेटेड कोई ट्रांजैक्शन हुई या उनका नाम आया? जी नहीं, कोई भी नाम नहीं आया। इसका मतलब जब हमारे पास कोई चेक आता है और हम उसे ट्रांसफ़र कर देते हैं किसको, थर्ड पार्टी को, किसको, थर्ड पार्टी को, तो हमारे कैश अकाउंट और बैंक अकाउंट में कोई फ़र्क नहीं आता, तो हमारी CASH BOOK में ट्रांजैक्शन वो रिकॉर्ड नहीं होने वाली। समझ में आया? कुछ एंट्री जो मैंने बता दी, अब आप जब प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल क्वेश्चन वाले मेरी वीडियो देखोगे उसमें आपको ये चीज़ें समझ में आने लगेगी कि किस तरीके से इनको सॉल्व करना है। यहाँ पर मैंने आपको क्या कर दिया, एक तरीके से एग्जाम्पल दे दिया है कि किस किस तरीके से एंट्री जो हमें डिस्टर्ब कर सकती है या कंफ्यूज कर सकती है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है, bank of cash book, balance of cash book. अब बैलेंस क्या है, हमें पता है भाई, अगर हमारे पास सौ रुपये हैं और हमने बीस रुपये खर्च कर दिए तो हमारे पास कितना बचा, अस्सी। सेम बैंक में अगर सौ रुपये हैं, पचास रुपये खर्च, साठ रुपये खर्च कर दिए तो हमारे पास बचे कितने, चालीस। तो हमारे पास क्या बैलेंस निकालना है ना कि हमारे पास बैलेंस कितना बचा at the end of year या फिर जब भी जो भी पीरियड होगा उसके बैंक। तो बैलेंस, अब एक चीज़ सोच के बताना मेरे को, क्या कैश का बैलेंस नेगेटिव हो सकता है? मीन्स क्या आपके पास कैश माइनस में जा सकता है? मान के चलो सौ रुपये मैंने आपको दिए और बोला जाओ खर्च करो, मौज लो, ठीक, आप कितना खर्च कर सकते हो उन सौ रुपये में से? मैक्सिमम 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 सौ रुपये खर्च कर सकते हो। कितना? सौ रुपये। इसका मतलब आपका कैश का बैलेंस या तो डेबिट होगा या फिर नील होगा। मीन्स या तो कुछ ना कुछ पॉजिटिव का अमाउंट होगा या फिर ज़ीरो रुपये होगा। या तो आपने सौ के सौ खर्च कर दिए तो क्या होगा, ज़ीरो। और अगर आपने सौ नहीं करे, उससे कम करे तो, जैसे मान के चलो अस्सी रुपये खर्च किए तो बीस रुपये डेबिट का होगा, नहीं होगा, आपके पास कैश होगा ना। तो ये चीज़ क्या हुई, जब आप CASH BOOK बनाओगे तो उसमें जब कैश का कॉलम होगा तो वो कभी भी क्रेडिट नहीं हो सकता, वो कभी भी क्रेडिट नहीं होगा, उसका बैलेंस कभी भी क्रेडिट नहीं आने वाला। हमेशा डेबिट साइड क्या होगी, इंक्रीज होगी या ज़्यादा होगी, मोर कह सकते हो, मोर देन क्रेडिट साइड। ठीक, समझ में आ गई कैश कॉलम का, ओनली ऑल कैश कॉलम। ठीक, दूसरी तरफ देखा जाए तो बैंक का मान के चलो, बैंक, अब बैंक का क्या है, करंट अकाउंट है। करंट अकाउंट में मैंने आपको बताया था, अगर आप एक सौ दस रुपये का भी चेक इशू करते हो और आपके बैंक में सौ रुपये हैं तो बैंक क्या बोलेगी, भैया एक सौ दस का चेक है, चलो इशू कर दो, दे दो उसको एक सौ दस रुपये। और जो दस रुपये हैं वो किससे लेगी, ए से ले लेगी, आपसे ले लेगी बाद में। ठीक, इसका मतलब हमारा बैंक का बैलेंस नेगेटिव हो सकता है। किस तरीके से, एग्जाम्पल देखना, मान के चलो मेरे पास बैंक बैलेंस है सौ रुपये का, बैंक बैलेंस किसका, बिजनेस का। बिजनेस ने क्या करा, चेक इशू किया टू गोलू रुपीज़ वन वन ज़ीरो। ठीक, अब बैंक वाले ने क्या करा, पेमेंट कर दी, पेमेंट कर दी, पेड। ठीक, इसका मतलब आपके पास सौ रुपये थे, हमारे पास अगर रुपए होते हैं बैंक में तो हम क्या करते हैं, डेबिट, मीन्स सौ का किसका बैलेंस, डेबिट का। अब एक सौ दस क्या हो गए, कम हो गए, तो हम कम, जब बैंक कम होता है तो हम क्या करते हैं, क्रेडिट। तो जो हमारे पास बैलेंस बचेगा वो किसका बचेगा, क्रेडिट का। दस रुपये किसके बचे, क्रेडिट के। मीन्स हमारा बैंक बैलेंस जो था वो क्या हो गया, क्रेडिट का। और क्रेडिट का मतलब हमें पता है क्या, नेगेटिव।
इससे हमें क्या पता चलता है, जो हमारा बैंक बैलेंस है वो हमारा डेबिट भी हो सकता है, नील भी हो सकता है और क्रेडिट भी हो सकता है। ठीक, अगर बैंक बैलेंस क्रेडिट है तो इसको नाम दिया गया है क्या, बैंक ओवरड्राफ्ट। ओवरड्राफ्ट का क्या मतलब है, बैंक में से आपने ओवर का मतलब ज़्यादा, ड्राफ्ट मतलब निकाल लेना, मीन्स आपने अपनी लिमिट से ज़्यादा निकाल लिया। कितना ज़्यादा निकाला था, दस रुपये। क्यों, सौ रुपये थे, एक सौ दस रुपये निकाल लिए, तो बच्चे कितने, दस रुपये क्या थे, ज़्यादा निकाल लिए थे। ठीक, तो एक चीज़ बताइए, अब इसकी सॉल्यूशन देखना कैसे होगा। मैं कहूँ CASH BOOK बनाते हैं, याद रखना CASH BOOK का ही सबसे बड़ा चैप्टर है, बाकी जो परचेज बुक और जो अदर बुक्स का जो चैप्टर है सेपरेट चैप्टर है, लेकिन वो सबसे छोटा है और इजी है, उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला, बस एक बार ओवरव्यू दूंगा, मुश्किल से पंद्रह बीस मिनट लगने वाले हैं। CASH BOOK में सबसे ज़्यादा टाइम मैं इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि बड़ा है, थोड़ी बहुत ट्रांजेक्शन्स भी हिलाने वाली हैं, मीन्स कंफ्यूज करने वाली हैं, और कुछ ट्रांजेक्शन ऐसी हैं जो बिल्कुल ही हिला देंगी। लाइक अब जो मैं बता रहा हूँ वो चीज़ गौर से समझना, तभी समझ में आएगा। क्या, cash bank, cash bank, debit और क्रेडिट। ठीक, कैश का बैलेंस हमेशा क्या होता है, डेबिट। क्यों? क्योंकि कैश नेगेटिव नहीं हो सकता। तो जब हम बैलेंस ब्रॉड डाउन करेंगे, मीन्स ऊपर से लेकर आएंगे, तो हमें पता है किस साइड आएगा, डेबिट साइड। किसका, कैश का। मान के चलो सौ रुपये। ठीक, ये कब आएगा, जब हमारा कैश पॉजिटिव होगा, और हमेशा हमें पता है कैश क्या हमेशा ही पॉजिटिव रहता है या फिर जीरो रहेगा। तो अगर जीरो भी होगा तो हमारी यहाँ अल्टरनेटिव एंट्री क्या होगी, अल्टरनेटिव एंट्री हो जाएगी बैलेंस ब्रॉड डाउन जीरो रुपये। ठीक, कुछ भी नहीं आने वाला। ये किसका हुआ, बैलेंस बीडी, किसका, कैश का। अब देखते चलना, मैं रंग कलर चेंज कर रहा हूँ। पहला बैलेंस पॉजिटिव है, किसका, बैंक का। ठीक है, ये सारे किसके बैंक से रिलेटेड है, अब ब्लू पेन से होगा तो पॉजिटिव। ठीक है, सौ रुपये या फिर जीरो रुपये। ठीक, दूसरा बैंक बैलेंस नेगेटिव है, मीन्स बैंक ओवरड्राफ्ट है, तो किधर आएगा, हमें पता है नेगेटिव बैलेंस किस साइड आता है, क्रेडिट साइड। तो हम यहाँ लिखेंगे क्या, बैलेंस कैरिड डाउन, कितने रुपए से, दस रुपये से। समझ में आया? अगर बैलेंस नेगेटिव है तो किस साइड आएगा, क्रेडिट साइड, और अगर बैलेंस पॉजिटिव है तो डेबिट साइड। ठीक, आगे बढ़े।
एक चीज़ और बताते हैं, बैलेंस निकलता कैसे है। वैसे तो मैं बता चुका हूँ ये चीज़, लेकिन फिर भी एक बार दोबारा से समझा देता हूँ। हमारे पास गोलू से रुपये आए, सौ रुपये कैश में आए, ठीक, और दो सौ रुपये बैंक में आए। फिर हमने निकिता को पेमेंट कर दी, निकिता को पेमेंट कर दी बीस रुपये की कैश में और दो सौ पचास रुपये की बैंक से, ठीक। अब जब बैलेंस निकालने की बात आएगी, बैलेंस निकालने की बात आएगी तो हमें पता है क्या कैश का बैलेंस हमेशा डेबिट होता है, मीन्स कैश का डेबिट साइड हमेशा ज़्यादा होगी। तो हमें पता है सौ का सौ लिख दूंगा और फिर इधर भी हमें सौ ही करना होगा। हमें पता है ना टोटलिंग जब हम करते हैं तो दोनों साइड बराबर आनी चाहिए। तो यहाँ पे सौ का सौ उतार दिया, यहाँ पे सौ का सौ लिख दिया। क्यों? क्योंकि डेबिट साइड ही ज़्यादा होगी, इसलिए हमने इधर का ना देखा भी नहीं, तब भी हमने क्या लिख दिया, सौ लिख दिया। अब जब हम इधर कैलकुलेट करेंगे तो हमारा क्या बचेगा, अस्सी, किसका, बैलेंस कैरिड डाउन, ठीक। आगे देखो, बैंक के जब ट्रांजैक्शन करेंगे तो क्या हम इधर सीधा सीधा दो सौ लिख दें? नहीं लिख सकते। क्यों? क्योंकि बैंक का हमें पता है बैलेंस पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है और जीरो भी हो सकता है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इधर देखना पड़ेगा दो सौ, तो हमने इधर लिख दिया दो सौ, किसका, डेबिट का। फिर इधर देखा कितना टोटल करके दो सौ पचास क्रेडिट का। अब हमें पता चल गया क्रेडिट का बैलेंस ज़्यादा है, तो हम क्या लिखेंगे, क्रेडिट साइड पहले लिख देंगे और फिर डेबिट साइड लिखेंगे, कितना, दो सौ पचास। समझ में आया? हमें ये देखना पड़ेगा किस साइड का बैलेंस ज़्यादा है, तब उसके बाद हम टोटलिंग नीचे लिखते हैं। क्यों? पता चला आपने यहाँ दो सौ लिख दिया और बाद में पता चला दो सौ पचास है, तो यहाँ पे काट के फिर दो सौ कर दो सौ पचास करोगे तो वो चीज़ गलत होगी। दोनों देख ली। अब यहाँ पे कोई एंट्री होगी क्या? नहीं। एंट्री कहाँ होगी? पचास रुपये की यहाँ पे होगी। किस नाम से? बैलेंस कैरिड डाउन के नाम से। और ये क्या है? ओवरड्राफ्ट है। जब बैंक ओवरड्राफ्ट होगा तब किस साइड आएगा बैलेंस? क्रेडिट डेबिट साइड आएगा और होगा क्या? क्रेडिट साइड का, ठीक। अब मान के चलो नेक्स्ट मंथ आता है। अब नेक्स्ट मंथ आपको क्या करना होता है, बैलेंस को उतारना होता है, नीचे ले जाते हैं ना नेक्स्ट मंथ में, तो किस तरीके से एंट्री होगी? ये वाली जो एंट्री है वो किस साइड जाएगी? Debit side. Balance brought down कितने रुपए से? अस्सी रुपए से। और ये वाली किस साइड जाएगी? अल्टरनेटिव साइड। यहाँ पे क्या लिखोगे? बैलेंस ब्रॉड डाउन, किसका बैलेंस है? बैंक का, कितने रुपए? पचास रुपए। और यहाँ लिख दोगे क्या? ओवरड्राफ्ट वाला है। क्यों? क्योंकि नेगेटिव बैलेंस है बैंक का, ठीक। ये चीज़ समझ में आ गई ना? तो जब आप प्रैक्टिकल क्वेश्चन करोगे तो उसमें ये वाले क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। आगे बढ़ें।
टॉपिक कौन कौन सा करा चुका है देख लूँ एक बार। PETTY CASH BOOK, हाँ, सिंगल कॉलम और डबल कॉलम में आपको मैं फ़र्क बता चुका। अब देखो सिम, सिंपल और एनालिटिकल में भी फ़र्क बता चुका हूँ कि क्या क्या चीज़ें होती है, तो एक बार उनको भी छोटे में लिख देख लेते हैं क्या क्या होते हैं। देखिए सबसे पहला, आपके पास सेपरेट रिकॉर्ड नहीं होते, सेपरेट रिकॉर्ड सिंपल और एनालिटिकल, ठीक है। क्या सिंपल में सेपरेट रिकॉर्ड होते हैं, मीन्स ट्रैवलिंग के सारे खर्चे एक जगह, ऐसा होता है क्या? नहीं। क्या एनालिटिकल में होता है? जी हाँ, एनालिटिकल में ऐसा होता है। दूसरी चीज़, सिंपल वाली जब आपकी PETTY CASH BOOK बनेगी तो आपका जो अकाउंट बनेगा वो बिल्कुल टी शेप बनेगा, मीन्स डेबिट साइड और क्रेडिट साइड इक्वल होगी, मीन्स ये किस भाग में होगा, दो भाग में होगा, ठीक, divided into two same size, means debit side भी बराबर ही का साइज होगा और क्रेडिट साइड का भी बराबर साइज होगा, ऐसा होगा। सिंपल में होगा लेकिन एनालिटिकल में नहीं होगा, क्योंकि जब आप रिकॉर्ड करोगे ना एनालिटिकल में तो आप क्या करोगे, मैंने आपको बताया था इस तरीके से बनेगा और यहाँ पे क्या होगा रिसिप्ट, और यहाँ पे सारे कितने, इतना बड़ा क्या बन जाएगा एक्सपेंस का, तो एक्सपेंस का तो बड़ा होगा स्पेस और रिसिप्ट का कितना होगा, छोटा सा स्पेस होगा। तो ये चीज़ समझ में आई। साथ के साथ आपके पास जो टोटलिंग होती है, क्या टोटलिंग सेपरेट होगी? भैया हमें पता है जब सेपरेट रिकॉर्ड ही नहीं कर रहे तो हमारे पास जो टोटलिंग होगी क्या वो सेपरेट हो सकती है? जी नहीं, सिंपल में हमारी नहीं होगी लेकिन एनालिटिकल में होगी। तो ये छोटा सा डिफरेंस है जो सिंपल PETTY CASH BOOK और एनालिटिकल PETTY CASH BOOK में होता है, ठीक। अब देखो PETTY CASH BOOK के ट्रांजैक्शन क्या है, बैंक वाली ट्रांजैक्शन आपको मेरे ऊपर दिखाई थी, कौन सी, ये भी नहीं है, आ गई ये रही, ये एक एंट्री मैं आपको दिखा चुका था, bank account to cash account, means bank में रुपए कैसे जाते हैं और बैंक से रुपए निकाले कैसे जाते हैं। सेम PETTY CASH BOOK में भी तो हमें रुपए भेजने होते हैं, जब तक आप रुपये PETTY CASH BOOK में नहीं भेजोगे तब तक आप खर्चा कैसे करोगे, पेमेंट कैसे करोगे। तो एक चीज़ बताइए, आप अगर रुपए कैश कहीं ट्रांसफ़र कर रहे हो या भेज रहे हो तो कैश हमारा कम होता है, और कैश कम होगा तो हम क्या करते हैं, क्रेडिट।
और इस कैश को हम कहाँ भेज रहे हैं, PETTY CASH में, तो PETTY CASH BOOK, या कह सकते हैं CASH BOOK की जगह कैश अकाउंट डेबिट। अब हमारे पास PETTY CASH BOOK में अमाउंट आ गया सौ रुपये और सौ रुपये कैश अकाउंट से कम हो गए। अब जब हम पेमेंट करेंगे, जब हम पेमेंट करेंगे, जब हम पेमेंट करेंगे तो एंट्री क्या होगी, खर्चे बढ़ते हैं तो डेबिट, तो हम यहाँ लिखेंगे क्या, एक्सपेंस अकाउंट डेबिट। और पेमेंट कहाँ से कर रहे हैं, CASH BOOK से? जी नहीं, हम कहाँ से पेमेंट कर रहे हैं, PETTY CASH BOOK से, तो यहाँ लिखेंगे क्या, PETTY CASH अकाउंट। ठीक, अगर मान के चलो अस्सी रुपये से, ठीक, तो ये होती है हमारी किस की एंट्री, PETTY CASH BOOK में से एंट्री की जाती है। ये चीज़ समझ में आई। अब एक चीज़ और समझना, PETTY CASH BOOK का लॉजिक क्या होता है। लॉजिक होता है, सोचना बिजनेस है, बिजनेस में कौन है, अकाउंटेंट। अब अकाउंटेंट को क्या करना होता है, बुक्स मेंटेन करके चलनी पड़ती है। अब बुक मेंटेन करने के लिए उसको स्टेशनरी का सामान लगेगा। अब स्टेशनरी का सामान क्या करता है, भैया लेकर आना है, वो क्या कहेगा, ऑनर के पास जाएगा, बोलेगा भैया सौ रुपये दे दो, मेरे को क्या लेकर आने हैं, पेन लेके आने हैं। ये हो गया एक घंटे के पहले की बात। दूसरे घंटे के बाद बोलता है भैया मेरे को बुक भी लेकर आनी थी, कुछ कह सकते हैं बुक या कॉपी लेकर आनी थी या रजिस्टर लेकर आने थे। तो फिर दोबारा भगता है ऑनर के पास, बोलता है भैया मेरे को दो सौ रुपये और दे दो, बुक और रजिस्टर लेके आने हैं। बिजनेस ऑनर बोलता है ले भाई दो सौ रुपये ले ले। फिर थोड़ी देर बाद जाता है, बोलता है सामान आ रहा है, सामान आने का खर्चा देना है, उसको भाड़ा देना है, रिक्शे वाला को भाड़ा देना है। किसको, कैरेज को, मीन्स रिक्शे वाले को भाड़ा देना है। कितने रुपए, पचास रुपये। तो ले भाई अब तू पचास रुपये भी पकड़। तीसरी बार पहुंचा, चौथी बार पहुंचा, चौथी बार बोलता है कि मेरे को एक दो लेटर पोस्ट करने हैं, क्या करने हैं, लेटर पोस्ट। तो उसके लिए जो स्टैंप आती है ना पोस्टेज, वो स्टैंप लेकर आने हैं। एक काम करो मेरे को दस रुपये और दे दो। ऑनर क्या होगा, यार तेरे हर बार तेरे को रुपये चाहिए होते, तू एक काम कर मेरे से ना पाँच हज़ार रुपये ले ले। और पाँच हज़ार रुपये किसके लिए, या तो मंथ के लिए या फिर वीक के लिए, ठीक। और इस पाँच हज़ार को आपको क्या करना है, वीकली चलाना है या फिर ख़त्म हो जाए तब मांगने है यो, तब तक इन्हीं को यूज़ कर। वो क्या करेगा, एक बड़ा अमाउंट आपको पे कर देगा और अब आपको उसी अमाउंट में से जो छोटे मोटे खर्चे हैं, पिटी एक्सपेंस हैं, वो आपको पे करने पड़ेंगे, ठीक।
इससे क्या बेनिफिट हुआ, जो सौ रुपये, दो सौ रुपये, पचास रुपये, दस रुपये के लिए बार बार ऑनर के पास भग रहा था लेने के लिए, वो भगने नहीं पड़ेगा। दूसरा, वो अपने आप से खर्चा कर सकता है। पहली चीज़ समझ में आ गई। दूसरी चीज़, ये किस तरीके से रिपीट होती है। मान के चलो सेवन डेज़ के लिए वो पाँच हज़ार रुपये देता है, वो पाँच हज़ार रुपये हर सेवन डेज़ में पे करता है। तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि अगर मान के चलो फर्स्ट वीक में, कब, फर्स्ट वीक में वो चार हज़ार पाँच सौ रुपये खर्च कर चुका, बचे कितने, पाँच सौ। अब वो बोलेगा भैया सेवन डे हो गए, आप मेरे को पाँच हज़ार रुपये दे दो, तो अब टोटल कितने हो जाएंगे, पाँच हज़ार पाँच सौ हो जाएंगे। ठीक, अब इसमें से खर्चा कर दिया उसने क्या, हज़ार रुपये, बचे कितने, साढ़े चार हज़ार रुपये बचे। फिर वो पाँच हज़ार रुपये दे देगा, टोटल कितने हो गए, साढ़े नौ हज़ार रुपये। क्या ये चीज़ सीन अच्छा लगेगा कि भैया अब उसके पास क्या है, जितनी भी सेविंग है वो बढ़ती जा रही है, मीन्स पीटी CASH BOOK का अमाउंट बढ़ता जा रहा है। तो क्या ये पीटी CASH BOOK बची क्या? यार एक चीज़ बताओ, आप उसमें सेविंग की तरह रुपये ठूसते जा रहे हो, बढ़ते जा रहे हो, बढ़ाते जा रहे हो, ये चीज़ अच्छी चीज़ है? ये तो आपका जो कैश है वो क्या हो जाएगा, ब्लॉक हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आप इसको यूज़ ही नहीं कर पा रहे हो। तो ऑनर क्या कहेगा, ऑनर कहेगा एक काम कर, क्या ये चीज़ समझना, ऑनर क्या कहेगा, ऑनर बोलेगा एक काम कर, साढ़े चार हज़ार रुपये खर्च हो गए ना, पाँच सौ रुपये बचे हैं, तो एक काम कर साढ़े चार सौ ही मेरे से ले ले। अब अब टोटल अमाउंट कितना बचा, पाँच हज़ार हो गया, नहीं हो गया, फिर से मेंटेन। अब मान के चलो उसने हज़ार रुपये खर्च किए, अब क्या बोलेगा, एक काम कर चार हज़ार बचे हैं ना तेरे पास, एक काम कर मेरे से हज़ार रुपये और ले ले बस। फिर कितना बचा, पाँच हज़ार ही तो बचा फिर वापस से उस पर। इसका मतलब हमारा जो पिटी CASH BOOK है ना, मेंटेन कर के चलता है एक बैलेंस को, केवल किसको, एक बैलेंस को। और एक बैलेंस कौन सा इस केस में, पाँच हज़ार रुपये। हर महीने या फिर हर हफ्ते वो कितना मेंटेन करके चलेगा, पाँच हज़ार रुपये मेंटेन करके चलेगा। जितना खर्च हो जाएगा उतना वापस से उसको ऑनर पे कर देगा। समझ में आ गया? तो मेरे हिसाब से CASH BOOK का टॉपिक ख़त्म हो जाता है आपका। ठीक, अगर CASH BOOK में से आपको कोई भी डाउट आता है तो आप मेरे को telegram या instagram पे मैसेज करके पूछ सकते हो। ठीक, बाकी अब आ जाते हैं परचेज बुक के ऊपर। परचेज बुक किस तरीके से बनती है, आपको कुछ नहीं समझना, बस अब जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ, या फिर एक काम करते हैं, वीडियो थोड़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी तो परचेज और CASH BOOK ये जितनी भी छः पांच बुक रह गई हैं, purchase, purchase return, sales, sales return और जर्नल प्रॉपर, नेक्स्ट वीडियो में आपको कवर करा दूंगा। ठीक है, तो अगर CASH BOOK से रिगार्डिंग, CASH BOOK की थ्योरी के रिगार्डिंग आपसे कोई भी डाउट आता है तो आप मेरे से telegram या instagram पे पूछ सकते हो। लिंक का मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तब तक अपना जो भी है क्वेश्चंस प्रैक्टिकल करके देख लीजिएगा, जब तक मेरी वीडियोस नहीं आती, या फिर आप खुद से ट्राई करिएगा, हो जाएंगे आपसे क्वेश्चन। ठीक है, thank you for watching my video, have a nice day, good bye and take care. Please like, share and subscribe.